बैसे तो देश में अनेकों हनुमान मंदिर है जहां जाने से लोगों को आत्मिक सांती मिलती है वहीं अध्यात्मिक मजबूती भी मिलती है पन्ना जिले के जिन्ना धाम हनुमान मंदिर में यहां पर भी एक अनुखा रहश्य देखने को मिलता है जहां रंतर तीस सालों से चट्टान से प्रकट हुई थी पन्ना जिले के अजेगर तहसील इस्तित जिन्ना धाम हनुमान मंदिर में लगातार तीत साल से अखंड रामधुन का पाठ चर रहा है चोगाने वाली बात या है कि यह मंदिर घने जंगल पन्ना टाई के रेजर्ब में मिस्तित थे और यहां लगभग इनक्याओन गाओं की मंदिलिया लगातारा कर रामधुन का पाठ में भाग लेती हैं इसके अलावा इस मंदिर में रहने वाले बुझूर्ग सादूसंत्वी लगातार यहां पर रामधुन के पाठ में लगे रहते हैं जिन्ना धाम हनमान मंदिर से अनेकोछमतका लोग दाटों तले अंगलियाँ जबा लेते हैं एक चमतकार को है कि इतने घनेम जंगल में मंदिर इस्तित होने के बाद भी और यहां आसपास कई खुखार जंगली जानबर भी रहते हैं लेकिन मंदिर में आने वाले सरत दालूओं को ना तो किसी प्रकार का नुस्कान पहुंचाते हैं और ना भी कभी इन सरत दालूओं पर इन जंगली जानमरों ने आज तक हमला किया है जे भीया सत्रायाट तेहरानवे से भादों बदी अमास्याहां इसकी बैठकी भाईती जब से लगातार 30 साल से लगातार चल रही है हनमान जी की ऐसी करपा है यहां पहले इंक्याउन गाउं जुड़े थे इंक्याउन गाउं का मंदल चल और पांच बार यहां बड़ी बड़ी यग्यें हो शुकी अठारा पराण चार बेच्छे सास्त्र और एक सो एक इस बेड़ी हवन कुंडी यग जिन्ना धाम हनमान जी के नाम से प्रसद्द हैं जिन निकली भाई मूर्ती है इस्थापत मूर्ती नहीं है यह निकली भाई म यहां तो बहुत दूर दूर के बोग आते हैं ना पन्ना चाता पुछ लगा के बंबाई तक को दिली तक को आदमी आता है चित्व कूर सब्रेक आदमी आता है कि अ